हेलो फ्रेंट्स तो स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल नहीं नविला में तो फ्रेंट्स अभी की सबसे बड़ी अपडेट आई है कि ग्रूप ABF कॉंस्टेबल का कटफ जारी कर दिया गया है और यह कटफ बहुत ही ज्यादा चौक आने वाला है इसमें जो जनरल का कटफ है उसका कम कटफ गया है और OBC का जादा गया है तो फ्रेंट्स ऐसा इतिहास पहली बार हुआ है कि OBC का कटफ जो है वह जनरल से ज्यादा गया है तो चलिए इस वीडियो में डीटिल में आपको दिखाते हैं लेकिन उससे पहले अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले बेल आइकन को भी दबा दे था कि मेरे आने वाले सारी वीडियो के नोटिफिकेसन आपको मिलते रहे हैं तो चलिए वीडियो सुदू करते हैं तो फ्रेंट्स अब हम आ गए हैं आरिपेफ कॉंस्टेबल के ओफिसर विबसाइट पे यहां आप देख सकते हैं कि कॉंस्टेबल का कॉंस्टेबल का कॉंस्टेबल का कॉंस्टेबल का कॉंस्टेबल कर दिया गया है चलिए इसको क्लिक करके देखते हैं तो friends इसको click करने के बाद यहां आप देख सकते हैं group A, B, F का यहां पे cut-off list दे दिया गया है और यह जो cut-off list में जो marks बताया गया है वो normalized marks बताया गया है तो friends यहां जो female का marks है जो group A में OBC के लिए 46.67, SC के लिए 41.24, ST के लिए 38.49 और UR के लिए 47.69 जो male category के बाद कर लेते हैं तो OBC के लिए 93.55, SC के लिए 77.29, ST के लिए 76.71, UR के लिए 79.75 और ex-serviceman के लिए 36.22 तो friends यहां ex-serviceman का जो cut-off है वो बहुत ही ज़्यादा कम गया है और friends जो इतिहास इन पहली बार हुआ है वो यह हुआ है कि जो OBC का cut-off है यहां 93.55 और जो UR का cut-off है यह 79.75 यहां friends आप देख सकते हैं लगबग 14 marks का difference है UR और OBC में OBC कहीं ज़्यादा चला गया है और UR का कम हो गया है तो friends यहां आप देख सकते हैं कि marks कितना उपर नीचे गया है तो friends यह बहुत ही ज़्यादा चौकाने वाली result है तो friends इस वीडियो के last में हमां को बताएंगे कि कैसे merit list बनता है और कैसे बच्चों को select किया जाता है तो friends आगे चलते हैं और group B का cut-off देख लेते हैं तो group B में देखते हैं कि जो female candidate है उनका OBC में 49.81, SC में 49.58, ST में 43.27, UR में 57.91 और male category में देख लेते हैं तो OBC में 88.35, SC में 83.73, ST में 76.69, UR में 87.15 और ex-servisman में 36.23 यहां भी आप देख सकते हैं जो UR का cut-off गया है वो 87.15 गया है और जो OBC का cut-off गया है वो 88.35 गया है तो यहां आप देख सकते हैं लगभग एक marks ज़्यादा गया है एक सदेर माक्स करीब ज़्यादा गया है UR और OBC में तो friends आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा जाओ काने वाला result है अब हम लोग group F का देख लेते हैं तो जो group F में थे वो सिफ male candidate थे यहां female candidate allow नहीं थे OBC में 84.19, SC में 70.51, ST में 68.22 और UR में 86.89 और X अरिस्में 36.14 तो friends F category में सही गया है लेकिन A और B का जो category है वो बहुत ही ज़्यादा आने वाला है तो friends अब हम आपको बताते हैं कि कैसे OBC का cut-off ज़्यादा चला गया है और कैसे UR का cut-off कम चला गया है तो friends नही justification में कि क्या vacancy table था उस पर आपको detail में समझाता हूँ तो friends यहां आप देख सकते हैं मैंने RPF coin table का vacancy chart खोल लिया है यहां आप देख सकते हैं कि group A में जो UR category के लिए पोश्ट था वो 656 था और OBC के लिए 32 था तो friends आप देख सकते हैं कि 32 seat था इसलिए यहां competition बहुत ज़् है वो जो भी Marks सबसे ज़्यादा लाता है और वो अपना का लाते हैं तो सबसे पहले वह अपना काटेगरी का streetbook कर लेते हैं जैससे किसी ने 90 Marks लाया है और वो OBC都 सबसे पहले OBC का streetbook करता platform करता है फिर उसके बाद updated 88 लाए रहते हैं वो 85 लाए रहते हैं उनका धीरे-धीरे selection होते रहता है और जब तक 32 लड़के select नहीं हो जाते हैं वैसे जो higher cut-off से lower cut-off तक बच्चों का selection होता है उसके बाद 32 student select हो जाएंगे तब वो जितने बच्चे होंगे वो जाकि आप UR में यहां fight करेंगे तो friends यहां पर वही reason है क्योंकि OBC में seeds कम थे और बच्चे बहुत ज्यादा थे मैंने बताया भी था कि जो OBC के बच्चे हैं उन्हीं का marks बहुत ज्यादा आ रहा है मैंने analysis में भी यह देखा था कि जो OBC के बच्चे हैं उन्हीं का marks ज्यादा आ रहा है UR candidate से तो यही एक region हो सकता है ज आप लोग का ही इतना support था जिसके चलते RPF ने अपना cut-off list जारी किया ठीक 2-3 दिन बाद ही अपना cut-off list उन्होंने जारी कर दिया है अब हम लोग उन पर प्रेसर ते रहे हैं कि सर आप बच्चों का response भी जारी किजिए कि उनका raw marks इतना था और उनका normalized marks इतना हुआ उन वीडियो को लाइक कर दीजिए अपने फ्रेंट तक सेयर कर दीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए बेल आइकन को भी धाबा दीजिए ताकि मेरे आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकासन आपको मिलते रहे हैं तो आज के लिए इतना ही धन्यवाद